नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे दक्षिण अमेरिकी देश Bolivia में बनने जा रहे एक नए nuclear reactor के बारे में, जो दुनिया का सबसे Highest Nuclear Reactor बन जाएगा। रिसेंटली उसका काम शुरू हो चुका है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हैज स्टार्टेड। चार पांच साल से काम डिले हो रहा था, लेकिन अब जाकर russia की मदद से ये काम स्टार्ट हो चुका है। लोकेशन क्या है इस nuclear reactor की? दक्षिण अमेरिका में एक देश है Bolivia. Bolivia में एक शहर है एल एल्टो। नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, एल्टो का मतलब ही लैटिन भाषा में एल्टियस यानी कि ऊंचाई होता है। तो ये शहर 4000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है एंडीज पर्वत श्रृंखला में, और ये दुनिया का इस तरह से सबसे ऊंचा न्यूक्लियर फैसिलिटी वाला शहर बन जाएगा। तो इस nuclear reactor को बना कौन रहा है? Russia की एटॉमिक एजेंसी रोसाटम। तो रोसाटम ने इस पर काम शुरू कर दिया है। इनका एग्रीमेंट 2016 में हो चुका था। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं और इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। Bolivia दक्षिण अमेरिका का एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। इसका कहीं पर भी समुद्र तट से एक्सेस नहीं है और इसकी आबादी लगभग एक करोड़ दस लाख के आसपास है। It is very sparsely populated. एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि यहाँ की दो राजधानियां हैं, लापाज और सुक्रे। लापाज जो है यहाँ पर सरकार के एग्जीक्यूटिव वाले और लेजिस्लेटिव वाले जो ऑर्गन्स हैं वो बैठते हैं, उनका हेडक्वार्टर है, और सुक्रे में जुडिशियल हेडक्वार्टर है, जुडिशियल राजधानी है। तो दो कैपिटल हैं Bolivia के। अब आप सोच रहे होंगे कि इतना छोटा देश है, एक करोड़ के आसपास आबादी है, इन्हें न्यूक्लियर पावर की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि दुनिया में ज्यादातर न्यूक्लियर पावर वही इस्तेमाल करते हैं जिनकी आबादी ज्यादा है, बिजली की खपत बहुत ज्यादा है। आपको बता दूं कि केवल बत्तीस देश ऐसे हैं दुनिया में जो nuclear reactor से बिजली उत्पादन करते हैं। तो Bolivia अब उन देशों की लिस्ट में शामिल होने ही वाला है। और इसके पीछे रीजन यह है कि केवल बिजली नहीं बल्कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी और भी कई फायदे पहुंचाती है, जिनके बारे में मैं इस लेक्चर में चर्चा करूंगा। इस nuclear reactor का ऑफिशियल नाम होने वाला है centre for nuclear technology research and development. तो यहां पर काम 2024 तक खत्म हो जाएगा और russia ने Bolivia के साथ एग्रीमेंट साइन किया था इसे बनाने का 2016 में। बातचीत तो उनकी बहुत टाइम से चल रही थी, 16 में एग्रीमेंट हो गया था, 2019-20 में काम शुरू होना था, लेकिन Bolivia में पॉलिटिकल क्राइसिस हो गए थे कुछ इलेक्शंस को लेकर, जिसके कारण काम और डिले हो चला और अब 2021 में जाकर काम शुरू हुआ है। इस सेंटर में 200 किलोवाट का एक nuclear reactor होने वाला है, जिसमें न्यूक्लियर रिसर्च इक्विपमेंट होंगे, रिसर्च वगैरह के लिए ये काम करने वाला है। दूसरा मल्टीपर्पज रेडिएशन सेंटर, ये इस्तेमाल लिया जाएगा इंडस्ट्रीज के द्वारा। तो इंडस्ट्रियल गामा रे इक्विपमेंट है जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज के काम में आता है, और कई सारी रिसर्च लेबोरेटरीज भी यहाँ पर स्थापित करी जाएंगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि न्यूक्लियर पावर केवल बिजली के उत्पादन के लिए नहीं होता, बल्कि साइंस, मेडिसिन, एग्रीकल्चर, एजुकेशन, इन सभी क्षेत्रों में न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी काम में आती है। देखिए, जो ये मल्टीपर्पज गामा इरेडिएशन सेंटर है, इससे गामा रेस के माध्यम से एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, खाद्य पदार्थों को इरेडिएट किया जाता है। उससे क्या होता है कि जो भी खाद्य पदार्थ हैं उनको बहुत लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है, उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और इससे एक्सपोर्ट करने की जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। अब Bolivia एक बहुत बड़ा एग्रीकल्चरल एक्सपोर्टर है, क्योंकि यहाँ पर उत्पादन ज़्यादा है और खपत कम, तो एक्सपोर्ट करते हैं ये। हालांकि उनके दूसरे भी एक्सपोर्ट्स काफ़ी हैं, पेट्रोलियम, गोल्ड, ये सब भी वहाँ मिलता है। नेचुरल अपने मिनरल्स के लिए जाना जाता है Bolivia traditionally, but agricultural export भी अच्छा खासा है। तो अब ये अपने सोयाबीन को या अन्य पदार्थों को इरेडिएट करके लंबे समय के लिए स्टोर कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं दुनिया के दूसरे देशों तक। और ये टेक्नोलॉजी बहुत कॉमन है डेवलप्ड कंट्रीज में, इससे खाने के स्वाद पर कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो शेल्फ लाइफ है वो काफ़ी बढ़ जाती है। तो ये टेक्नोलॉजी पूरी तरह से कंज्यूमर्स के लिए भी सेफ है। उसके बाद न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का काम मेडिसिन के क्षेत्र में भी है, फार्मा के क्षेत्र में भी है। तो यहाँ पर एक pre clinical cyclotron radio pharmaceutical complex स्थापित किया जाएगा। और आप जानते होंगे कि कैंसर के इलाज में रेडिएशन का बहुत इंपॉर्टेंस है, तो यहाँ पर ऑन्कोलॉजी यानी कि कैंसर के इलाज का एक सेंटर डेवलप इस तरह से किया जा रहा है और 5000 पेशेंट्स को ये हर साल हेल्प करेगा। और रेडिएशन के माध्यम से मेडिकल इक्विपमेंट को स्टेरिलाइज भी किया जाता है। स्टेरिलाइजेशन बहुत ज़रूरी होता है ताकि इन्फेक्शंस पेशेंट्स में आपस में ना फैल जाएं। पैंडमिक के दौरान वैसे भी स्टेरिलाइजेशन की इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ चुकी है, तो इसके कारण मेडिकल इक्विपमेंट स्टेरिलाइज करने में भी बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि ऑन्कोलॉजी के लिए ट्रीटमेंट सेंटर बन जाएगा, रेडियोथेरेपी यहाँ पर करी जा सकती है। इस सेंटर के स्थापित होने से Bolivia में न्यूक्लियर इंडस्ट्री की शुरुआत होगी और उसे धीरे धीरे बढ़ावा मिलेगा। सरकार, Bolivia की सरकार ये कह रही है कि 500 नौकरियां भी यहां पर इस सेंटर से मिल जाएंगी। लेकिन अब इस पूरे कंस्ट्रक्शन में russia का क्या फायदा है? देखो, russia जो है Bolivia से लिथियम चाहता है। Lithium is the gold of twenty first century. Lithium एक ऐसी चीज है जो बैटरीज में इस्तेमाल होता है और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या बहुत सारी इसकी उपयोगिताएं हैं, और लिथियम दुनिया में बहुत कम देशों में मिलता है। तो Bolivia जो है उसमें लिथियम की भरमार है और लिथियम का न केवल न्यूक्लियर रिएक्टर्स में बल्कि अन्य कई जगह उपयोग है। तो अभी russia को अपने न्यूक्लियर रिएक्टर्स के लिए लिथियम की आवश्यकता रहती है as coolant in nuclear reactor. तो ये जो रोजाटम कंपनी है ये चाहती है कि दुनिया का पूरा लिथियम मार्केट का 10% ये कैप्चर कर ले बाय 2030, ऐसे इनके टारगेट्स हैं जो कंपनीज के होते हैं। तो यहाँ पर लिथियम का न्यूक्लियर एनर्जी में भी इस्तेमाल है, ये याद रखना, सिर्फ बैटरीज में नहीं होता है। लिथियम क्या काम आता है? एक तो कूलिंग सिस्टम्स में काम आता है, प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर सिस्टम में, और फ्लोराइड कूलेंट होता है मॉल्टन सॉल्ट रिएक्टर्स में, और तीसरा ट्राइटियम का सोर्स होता है ये। ट्राइटियम कहां पर काम आता है? न्यूक्लियर फ्यूजन में, फिशन नहीं फ्यूजन में काम आता है। तो लिथियम के आइसोटोप्स के बहुत सारे इस्तेमाल हैं, ठीक है। तो ये लिथियम 6 है, ये लिथियम 7 है। और भारत भी Bolivia से लिथियम के लिए एक एमओयू साइन कर चुका है 2019 में, क्योंकि हमें भी बहुत सारा लिथियम चाहिए लिथियम बैटरीज के लिए, सेल प्रोडक्शंस के लिए, तो हम भी Bolivia से 2 साल पहले एक करार साइन कर चुके हैं। एक बात और याद रखना कि Bolivia में एक सॉल्ट फ्लैट है, जैसे कि एक सूखी झील होती है उस प्रकार का एक क्षेत्र है, इसका नाम है सलार डी उयूनी। तो इन सॉल्ट फ्लैट्स में दुनिया का एक चौथाई लिथियम मौजूद है। पूरी दुनिया का one fourth lithium in salt flats में है। नाइन मिलियन टन लिथियम यहाँ पर है और इसको bolivia की सरकार काफ़ी इस्तेमाल कर सकती है। ये एक बहुत बड़ा मिनरल रिसोर्स है bolivia के लिए। तो इसी के साथ इस लेक्चर को समाप्त करते हैं। इसका पीडीएफ आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप Unacademy प्लेटफॉर्म पर यूपीएससी की तैयारी करेंगे तो आप देखेंगे कि भारत के बेस्ट टीचर्स यहाँ पर लाइव पढ़ाते हैं। यहाँ पर बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं, जैसे कि आज मेरी दो फ्री क्लास होने वाली हैं, उनको जरूर ज्वाइन कीजिए। लिंक नीचे पहले कॉमेंट में आपको मिल जाएगा। और अब हमने Special Classes में बहुत सारे नए फीचर्स ऐड किए हैं, तो इनको आप तभी जान पाएंगे जब आप क्लासेस में आएंगे। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है, तो अगर आप पेड सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं और एक शेड्यूल के अनुसार अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो इन दोनों में से कोई भी सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। इन सभी सब्सक्रिप्शंस पर महिपाल कोड यूज करने पे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी कोर्सेज अवेलेबल हैं, लेकिन ऑप्शनल और जीएस का जो कॉम्बो कोर्स है उस पर अभी बहुत ही बेहतरीन डिस्काउंट चल रहा है। याद रखिए कि जुलाई में ये डिस्काउंट समाप्त होने वाले हैं, तो जल्द से जल्द इस ऑफर का फायदा उठाइए। Forty nine thousand six hundred eighty rupees में, पचास हजार से भी कम प्राइस में आपको जीएस मेंस, प्रीलिम्स, ऑप्शनल सभी की टेस्ट सीरीज, तीनों की टेस्ट सीरीज और प्रिंटेड किताबें, ये सब कुछ आपको यहाँ पर ये मिल जाएगा जस्ट फॉर forty nine thousand six hundred and eighty rupees. और अभी और भी कुछ एडिशनल बेनिफिट्स हैं जो आप यहाँ देख सकते हैं। एक्सटेंडेड वैलिडिटी, दोनों प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज, ईएमआई ऑप्शन पर कोर्स को अवेल कर सकते हैं और किताबों का सेट, ये सब कुछ फ्री है। जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं एक बैच ज्वाइन कर लो। उन्नीस अगस्त से मेरा मिडीवल हिस्ट्री का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीन फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका उपयोग कीजिए, प्रीलिम्स का स्कोर इंक्रीज कीजिए। कॉम्बैट में हिस्सा लो रविवार को, अच्छा स्कोर लाओ तो स्कॉलरशिप मिल जाएगी और कुछ अट्रैक्टिव गिफ्ट्स, गिफ्ट्स भी हैं जिनको आप जीत सकते हैं। Thank you very much, have a great day.